हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अड़ा जॉब्स में जहां आपको मिलता है जॉब नोटिफिकेशन, फॉर्म फिलिंग और आंसर की से रिलेटेड सारे इंफर्मेशन आज मैं आपको West Bengal Municipal Service Commission ने जो टीचर पत की भरती के लिए नोटिफिकेशन निकाली है उसके बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो में मैं आपसे इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड वेकेंसी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, फीस, सैलरी, इंपॉर्टेंड डेट और एक्जाम पैटर्न के बारे में बात करूँगा आगे हम वेकेंसी की बात करें तो टीचर का टोटल 201 पोस्ट है और अगर आपको इस पोस्ट की डिटेल मैट्रिक्स देखने है तो आप ओफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिशन बॉक्स में दी हुई है आगे हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टीचर कोस्ट के लिए आप हायर सेकंडरी या एक्विलेंट पास हो और आपने दो साल का डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन कोर्स किया हो या फिर आप हायर सेकंडरी या एक्विलेंट पास हो और आपने चार साल का बैचलर इन एलिमेंटरी एजुकेशन कोर्स किया हो या फिर आप higher secondary या equivalent पास हों और आपने दो साल का Diploma in Elementary Education कोर्स किया हो ग्रेजूंे किया हो और आपने दो साल का Diploma in Elementary Education कोर्स किया हो इंग्लिश टीचर पोस्ट के लिए आपने English as a First Language पढ़ी हो higher secondary तक या फिर आपने make English किया हो Primary teacher post के लिए आपने specific language as a first language और second language पढ़ी हो higher secondary तक आगे हम age limit की बाप करें तो आपकी upper age limit एक जनवरी 2020 को count होगी और आपकी उम्रे यहाँ पर 18 से 40 साल के बीच होनी चाहिए Resort category को यहाँ पर उप्योगते age relaxation भी दिया गया है इसकी details जानने के लिए आप official notification भी चेक कर सकते हैं जिसकी link मैंने इस video के description box में दी हुई है आगे हम फीस की बात करें तो SC, ST और PH candidate के लिए फीस 70 रुपए और बाकी candidate के लिए फीस 220 रुपए है जो कि आपको बैंक चालान के माध्यम से पे करना है आगे हम salary की बात करें तो आपकी salary राजे सरकार द्वारा देय पे लेवल 6 के निस्वार होगी आगे हम important date की बात करें तो form fill up होगा आपका 11 माद 2020 से 17 प्रेल 2020 के बीच फीस पे कर सकते हैं आप 11 माद 2020 से 17 प्रेल 2020 के बीच admit card download कर सकते हैं आप exam से एक week पहले और exam का date अभी declare नहीं किया गया है आगे हम selection process की बात करें तो इसके बारे में फिल हाल कोई detail official notification में नहीं दिया गया है और यह जब भी update होगा हम आपको इस channel के माद्यम से बता देंगे तो दोस्तों आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपका इस notification से related कोई सवाल या सुजाओ है तो आप comment box के माद्यम से हमसे संपक कर सकते हैं ऐसे ही job notification सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे channel adda jobs को subscribe भी कर सकते हैं और साथी साथ बेल आइकन को भी दबाना न भूलें धन्यवार